जै शनी देव, जै श्रीकृष्णा, हाजिर है आपकी गुरुमा रुक्मणी, फिर से आपका सापता ही कराशी फल ले करके, इस हाफते में आपके साथ क्या होने वाला है, यह सारी चीजे बताऊंगी, बहुत अच्छा लगता है जब आप कहते हैं, गुरुमा हम प्रतिक्ष के आप आते हैं, तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है, ऐसा लगता है मेरी लाइफ का पर्पस जो है वो पूरा हो रहा है, इस बार जानने वाले हैं पांच अगस्त से लेकर के ग्यारा अगस्त के बीच में क्या होने वाला है अमारे साथ, दो दिन आगे पिछे इस राश शनिवार और मंगलवार का बिना टोकन का जो दरबार है फिलहाल क्योंकि दिली में बहुत बारिश हो रही है, उसके वजह से कुछ दिनों के लिए स्थगित कर दिया गया है, और लाल मंदिर में जहां कारिक्रम रखा जा रहा है, वहां कावड की विवस्ता की जा रही है, जिसके कारेन अभी थोड़ा सा समिवा आपर लग रहा है, दुबारा से आपको इंटिमेशन दी दिया जाएगा जब भी शनिवार मंगलवार का जो दरबार है दुबारा से प्रारम किया जाएगा, गुरुवार को दरबार अभी भी लगता है, कभी चैंसल नहीं होता है, लगता है, लगता था, लगता रहेगा, उसके लिए बुदवार को टोकन लेकर के फोन द्वारा जो नीचे नंबर आ रहे है हमारी स्क्रीन पे या आपकी स्क्रीन पे और नंबर आ रहा होगा, वहाँ पर कॉल करके बुदवार चार सिछे आप टोकन नंबर प्राप्त कर सक जिसका टोकन नहीं भी आया, आपको भगवान जी जरूर आपके कश्टों से निब्रत्ती प्रदान करें। साथ ही बताना चाहूंगी, 9 अगस्त को नाक पंचमी है, उस पर काल सब दोश की पूजा का एक विशेश आयूजन किया जाएगा। कुछ यंत्र मैंने तयार किये हैं जो कि उस दिन सिद करके बाठी जाएगी। तुलाराची वालों चली जानते हैं इस हफते आपके साथ क्या होने वाला है। मुझे ऐसा लग रहा है आपने किसी चीज के साथ अपने उमीदें बहुत जादा जूड़ी हुई थी, जो कि पूरा नहीं हो रहा है समय से, जिसकी बज़े से आप काफी एमोशनल हो रहे हैं, निराश हो रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि इतना समय हो गया, आप तक तो हो जाना चाहिए, सबका काम हो जाता है, हमारा क्यों नहीं हो रहा है। तो उसको लेकर कि थोड़े से एमोशनल होते हुए, कुछ लोग तो रोते हुए भी लिटरिली दिखाई दे रहे हैं। जब भी लाइफ में अगर नीचे गिरो तो यह बात को समझो कि दूसरे बड़े पहाड पर चड़ने के लिए एक पहाड से तो नीचे उतरना ही पड़ेगा। तो अगर आप लाइफ में कहीं दीचे जा रहे हैं तो समझ लीजे उससे भी उची चोटी पे आप चड़ने वाले हैं जहां से उतर के आए हैं। इस समय में अगर हम आपके फैनाशल उसकी बात करें जो समय रहेगा वो अच्छा है। आपको ऐसी कुछ दिकत नहीं होने वाली फ्लेक्सिबल टाइम है। आपको अगर मानीजे करदों से प्रॉब्लम जादा हो रहा है पैसे बहुत जादा देने हैं आपको लोगों को उसका मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है तो इस हफते में हो जाएगा। कुछ लोगों को मुझे लोन मिलता हुँ दिखाई दे रहा है, नहीं तो उनको ओलत मिलती हुँ दिखाई दे रही है और हैं बात करें怎麼 business की तो business में कुछ अच्छा दिखरा है, श्को आप celebrate कर रहे हैं बिजनिस का, कि इस दिन हमने काम शुरू किया था, या आपको के नया order मिला है, बड़ा order मिला है, जिसको आप celebrate कर रहे हैं, कुछ है ऐसा special, जिसे आप celebrate करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, अगर हम आपके जॉब की बात करें, तो जॉब में जहां आपको ऐसा लगेगा कि अब समय नहीं रहा, अब समय खतम हो चुका है, अब हम कुछ नहीं कर सकते हैं, वहीं से आपको कुछ नहीं कुछ स्पेशल मिलेगा, तो उसके लिए काफी optimistic रही है, अच्छे रही है, अपने positive side को देखते रही है, आपके लिए अच्छा रहेगा, बात करें हम आपके love and relationship की, तो किसी तीसरे person की वज़े से, वो person मतलब lover नहीं है, कोई तीसरा friend हो सकता है, या आपके जो भी lover है, उनके भाई बहन हो सकते हैं, छोटे, उनके वज़े से कुछ लडाई आपके बीच में होती दिखाई दे रही है, जिसकी वैसे लडाई तो नहीं, आपके partner सकते हैं, तो अगर ऐसे होता है, तो समझ जाए पका उनके भाई बहन या किसी छोटी कजन ने, जो उनसे उमर में छोटे हैं, उन्होंने किसी ने उनके कान जो है वो भरे हैं, जिसकी वैसे वो ऐसा रूड बहेवियर आपके साथ बहेव कर रहे हैं, एक भाग से मैंने पू मेरे बिल में पूरा विश्वास था कि आपके में चलू ठीक हो जाओगी, मेरे लेफ्ट लेग भी और डुसों में प्रॉब्लम थी, और मैं गुरुमाने मुझे शीवा दिया, बहुत सारी प्रॉब्लम थी और वो बहुत जगड़े करते थे, पहले रफ्ते में आते ही, अ ख़लने अगर हम देखे आपके फाइमली लाइफ को, तो धोले सी खनों सकते हैं, अगर आप अपनी वादर से सबसे बड़े हैं घर को चलाते हैं आपके इसाब से ही घर चलता है तो इस हफते आप से question कि यह जा सकते हैं आपको थोड़ा सा विरोध का सामना करना पड़ सकता है आपके जो छूटे हैं या आपके जो भाई हैं वो पूछ सकते हैं कि क्यों करें हम क्यों मानने तुमारी बा आपको सही है या फिर आपने नात के टाइमिंग में कितने टाइमिंग में यह काम करना है इन दोनों में आप कुछ करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं करें करें आपके हेल्ट की बात करें तो हेल्थ जो है वैसे आपको बढ़ सकता हैं वो भी सोचो के कि घर ठीम जोफैंगे जोफिर्टम के परोझिन तो थोड़ा कुछ लोग के नीचे काले कटे हो जाना, नीन तो आएगा लेकिन साउंड स्लीप ना मिलना, पूरी नीन नहीं ले पा रहे हैं, लगेगा कितना भी सोले उसके बाग भी, कुछ लोग के भी मुझे एकम काली काली सी होती दिखाई दे रही हैं, और शुगर लेव इस समय में कोई नई चीज ना खरीदें, क्योंकि वो नई चीज पताने क्यों ऐसा लग रहा है, खरीदे ही खराब हो जाएगी, तो इस हफते अवाइड कर लीजिए, अगर बहुत जादा आपको नीड नहीं है तो, और घर का भी कोई लेक्ट्रोनिक समान है, या कोई साज जो श्रिंगार का समान है, वो मुझे खराब होते दिखाई दे रहा है, ये सब तहाँ आपके लिए बहुत सुखत चाहे, सुख शांती लेकर के आए, नाक पंचमी की बहुत सारी शुब कामनाई साथ दे रही हूँ, आशिरवाद भी दे रही हूँ, जै श्यनी देव, जै जै शुख शोण।